Hello students, class 10 students के लिए मैं लेके आया हूं Oswal Gurukul की एक बुक। इसका Buy Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये बुक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों है, ध्यान से देख लो। इसमें दे रखा है CBSE chapter wise worksheets. भाई ऐसी बुक ना आज तक मुझे तो नहीं लगता कि किसी पब्लिशर ने लॉन्च की है, तो इन्होंने ये बुक लॉन्च की है तो बहुत अच्छी बुक है। और क्यों अच्छी बुक है वो अभी दिखा देता हूं मैं आपको। यहां पे देखो, चलते हैं, यहां पे मल्टीपल सब्जेक्ट्स हैं, सारे के सारे सब्जेक्ट्स कवर कर रखे हैं। अब सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Science सब्जेक्ट की, Science सब्जेक्ट के अंदर पहला चैप्टर क्या है, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। उसका देखो सारे के सारे जो भी क्वेश्चंस बनते हैं ना उस चैप्टर से पूरी की पूरी वर्कशीट दे रखी है। आपको करना क्या है, आपको पहले चैप्टर रीड करना है अपना एनसीईआरटी बुक से, उसके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस थोड़े से पढ़ने हैं, एक्स्ट्रा नॉलेज उसकी गेन करनी है और इन क्वेश्चंस को आपको सोल्व आउट करके देखना है। बस इनसे बाहर कुछ नहीं आने वाला। एक तो प्रैक्टिस सेट ये बना दिया। अब आगे आ जाओ, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन से एक और यहां पे प्रैक्टिस सेट बना रखा है। और ये क्या है, यहां पे वर्कशीट 3 भी दे रखी है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन से। तो तीन तीन आपको यहां पे वर्कशीट एक चैप्टर के अंदर से देखने को मिल रही हैं, तो मतलब इनसे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। यहां पे आ जाओ भाई, एसिड बेस ऑन साल्ट आ गया हमारा सेकंड चैप्टर, उसके अंदर से भी आपको तीन वर्कशीट देखने को मिल जाएंगी। ये आ गई वर्कशीट नंबर 5। और आगे चलते हैं, क्या एक और दे रखी है, बिल्कुल worksheet number 6 acid and base and salt से। तो मतलब सारे के सारे क्वेश्चंस जो निचोड़ के निकाल रखे हैं ना, इसलिए ये बुक ना the best book है क्लास 10th वाले बच्चों के लिए। और अकेले Science Science सब्जेक्ट के नहीं है, और भी सब्जेक्ट्स यहां पे दे रखे हैं। अब ये देख लो, ये तो फिजिक्स होगी हमारी। अब ये आ जाओ मैथमेटिक्स के अंदर आ गए भाई, ये देख लो pair of linear equation in two variable, ये आ गया भाई। यहां पे देख लो, अभी यहाँ ये देखो, मान लो वर्कशीट नंबर 3 दे रखी है pair of linear equation in two variable, तो ये चैप्टर नंबर 3 की पहली वर्कशीट दे दी भाई। जो भी क्वेश्चन बनते हैं, जो भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बनते हैं वो आप यहां से जाके देख सकते हैं। ये देख लो कितने सारे क्वेश्चंस दे रखे हैं। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि इन सभी बुक्स, इन सभी का सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा, वो भी मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। आप इस बुक को परचेज कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब आगे चलते हैं, यहां पे देखते हैं और भी दे रखे हैं। तो ये आ गया हमारे पास pair of linear equation in two variable. पहले इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दे दिए कुछ, फिर 2 मार्क्स के दे दिए, 3 मार्क्स के दे दिए, और बड़े जो क्वेश्चन बनते हैं 5 मार्क्स के वो भी यहाँ पे आपको दे रखे हैं। आगे चल पड़ते हैं भाई, ये आ गई वर्कशीट नंबर 3, एक और दे दी यहाँ पे, ये देख लो, ये भी हमारी pair of linear equation in two variable की है। यहाँ पे भी आपको 3 वर्कशीट देखने को मिल गई। फिर आ जाओ क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में देखो क्वेश्चंस निकाल के दे रखे हैं अच्छे अच्छे से, ये आ गए हमारे पास। फिर ये एक और यहाँ पे वर्कशीट दे दी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, आगे चलते हैं तो हमारे पास ये दे रखी है यहाँ पे Progress Check में के अंदर क्या है। अब जो भी आपने चैप्टर किया है ना, अच्छे से प्रिपरेशन हो गई, एक बार इसको करके देख लो। पिछले दो तीन चैप्टर जो हुए हैं उनका कॉम्बिनेशन यहाँ पे दे रखा है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन तक के चार चैप्टर कंप्लीट करने हैं, फिर इसको सोल्व आउट करके देखना है, आपको चेक करना है कि आपने चारों चैप्टर्स के अंदर से क्या सीखा है। ये देख लो भाई, यहाँ पे दो आपको वर्कशीट वो दे रखे हैं, पेपर दे रखे हैं। और यहाँ पे फिर आ जाता है चैप्टर नंबर फाइव अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के अंदर जो भी CBSE के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं वो भी यहाँ पे दे रखे हैं, ये देख लो भाई। फिर ये देख लो तीन वर्कशीट दे रखे हैं। फिर ट्रायंगल चैप्टर के अंदर से आ जाती हैं जो भी थ्योरम, जो घबराते हैं आप। अच्छा, कुछ बच्चे ना थ्योरम को देख के ना डर जाते हैं। मैंने नया चैनल बना रखा है क्लास टेंथ के लिए, तो उससे अगर आप जाके पढ़ेंगे ना तो आपको मैंने बता रखा है कि थ्योरम्स की ट्रिक क्या है, किस प्रकार से हमें थ्योरम को होल आउट करना होता है, रटना कुछ भी नहीं है। ये Math की हो गई। आगे चलते हैं भाई, Math के बाद और क्या दे रखा है, हिस्ट्री आ गई भाई हमारी, एसएसटी। एसएसटी तो सबका बाप होता है, सनी ही याद नहीं हो पे हो पाते हैं हमें। तो हिस्ट्री के देख लो यहाँ पे क्या है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी दे रखे हैं, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी दे रखे हैं। ये आ गए नेशनलिज्म इन इंडिया के क्वेश्चंस यहाँ के यहाँ पे बना के दे रखे हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी हैं, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी आ गए, ये देख लो भाई। उसके बाद अगर और सब्जेक्ट्स भी हैं, क्या और सब्जेक्ट्स हैं इसके अंदर देख लेते हैं, अभी चेक कर लेते हैं। पावर शेयरिंग है, आगे ही होंगे शायद, इसके आगे देख लेते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट कवर हैं यहाँ पे। यहाँ पे Science, Math और Social Science, ये तीन सब्जेक्ट्स के लिए बुक है, तो आप इस बुक को जरूर परचेज कर लें, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ में देखो ये क्या दे रखा है, scan to get solution of each worksheet available on our website. तो आपको ये क्यूआर कोड स्कैन करना है और क्यूआर कोड को स्कैन करके आप इन वर्कशीट का सॉल्यूशन भी देख सकते हैं। अब यहाँ पे सॉल्यूशन देते तो काफी ज्यादा मोटी बुक हो जाती और काफी ज्यादा कॉस्टली हो जाती। उस कॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए इन्होंने बारकोड दे दिया कि आप जो भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखना चाहते हैं आप इसको स्कैन कीजिए और आप इनकी वेबसाइट पे जाके इनका सॉल्यूशन आसानी से चेक कर सकते हैं। तो बड़ी अच्छी बुक है, आप इसको जरूर परचेज कर लें। देखते हैं कितने पेजेस की है नियर अबाउट। यहाँ पे अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग पेज दे रखे हैं। नियर अबाउट ये 500-600 पेज की तो आराम से बुक होगी। तो भाई इस बुक को जरूर परचेज करें। और क्लास टेंथ वाले बच्चे, प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है सभी सब्जेक्ट्स की, तो वहां से जाके भी आप उन सब्जेक्ट्स, उन चैप्टर्स को कवर कर सकते हैं। और जो भी चैप्टर आप कवर करते हैं साथ के साथ वर्कशीट बुक से करते चले सोल आउट। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। Thank you students for watching this video.